शुल्ब सूत्र यानी कि रेखा गणित और श्रौत सूत्र यानी कि ज्योमेट्री, इनकी रचना बौधायन ने की, परंतु इनके नाम पर आज लेबल लगा है पाइथागोरस और यूक्लिड का। पाइथागोरस की खोज अगर माने तो उनके सिद्धांत 800 ईसा पूर्व किए गए थे, और जबकि उस समय भारत में रेखा गणित और ज्योमेट्री का शुल्ब शास्त्र में उल्लेख आज भी मिलता है। पतंजलि ने योग शास्त्र को पहली बार चिकित्सा और मनोविज्ञान के रूप में मान्यता प्रदान की। आज विश्व भर के लोग योग को भारत की ही देन मानते हैं।
ऋषि सुश्रुत ने भी आयुर्वेद की बहुत ही अच्छी जानकारी दी है। उन्होंने अथर्ववेद में आयुर्वेद पे तीन खंड लिखे हैं, जिसके अंदर संपूर्ण जानकारी समाहित है, जिन्हें आज के वैज्ञानिक भी मानने को मजबूर हो गए हैं।
अगर भारतीय ऋषियों की बात करें तो अधिकतर क्षेत्रों में भारतीय महर्षियों का योगदान अहम है। इनके संस्कृत में श्लोकों को होने के कारण इतनी मान्यता प्रदान ना हो सकी और अन्य देशों के वैज्ञानिकों ने संस्कृत के श्लोकों को समझते हुए सरल भाषा में या अंग्रेजी भाषा में उनको उद्धृत कर दिया और लोगों के सामने अपने नाम को उजागर कर दिया।
नमस्कार, D5 channel Hindi के प्रोग्राम धर्म धरोहर संस्कृति में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। इस प्रोग्राम में हम आपको धर्म धरोहर या फिर संस्कृति से जुड़ी जानकारी देते हैं। पिछले एपिसोड में हमने आपको बताया था कि किस तरह से भारतीय ऋषियों के आविष्कारों को पश्चिमी देशों के वैज्ञानिकों ने अपना नाम दे करके उस पर अपना लेबल लगा दिया। आज भी इसी कड़ी के तहत हम फिर से एक बार इसी पर बातचीत करेंगे। वैसे देखा जाए तो ऋषि मुनि जो कि बहुत ही प्राचीन हुआ करते थे और उन्होंने जो आविष्कार किए, जिनका कि उल्लेख ग्रंथों में, पुराणों में मिलता है, उन सभी को पाश्चात्य देशों के वैज्ञानिकों ने अपना नाम दे दिया है। सदियों पहले जो खोज की गई थी, आज भी उसी खोज को वो अपना नाम दे रहे हैं, जबकि ये सिद्ध हो चुका है कि भारत का विज्ञान और धर्म अरब के रास्ते यूनान पहुंचा था और वहां से यूनानियों ने इस ज्ञान के दम पर नए आविष्कार किए।
और नए सिद्धांत बनाए। इन सिद्धांतों को आधुनिक विज्ञान की देन माना जाता है, लेकिन ऐसा है नहीं। ऋषियों द्वारा किए गए ये आविष्कार तब भी ऐसे ही थे और आज भी ऐसे ही हैं, जिन्हें कि आधुनिक विज्ञान का नाम दिया जा रहा है।
यदि मौजूदा समय की बात की जाए तो यूनानी ज्योतिर्मिति शास्त्री पाइथागोरस और यूक्लिड के सिद्धांत ही मौजूदा समय में पढ़ाए जा रहे हैं, जबकि सत्य कोसों दूर है। असल में भारत के महान गणितिक बोधायन ने शुल्व सूत्र और श्रौत सूत्र की रचना की थी। शुल्व सूत्र यानी कि रेखा गणित और श्रौत सूत्र यानी कि ज्योमेट्री। इनकी रचना बोधायन ने की, परंतु इनके नाम पर आज लेबल लगा है पाइथागोरस और यूक्लिड का। पाइथागोरस की खोज अगर माने तो उनके सिद्धांत 800 ईसा पूर्व किए गए थे, और जबकि उस समय भारत में रेखा गणित और ज्योमेट्री का शुल्व शास्त्र में उल्लेख आज भी मिलता है।
आपको बता दें कि शुल्व शास्त्र जो कि बहुत पुराना है, इसके आधार पर ऋषि मुनि विविध आकार की यज्ञ वेदियों का निर्माण किया करते थे। यज्ञ वेदियों का निर्माण वो अलग-अलग आकृतियों में करते थे और उसके हिसाब से वो गणना किया करते थे। लेकिन आज के जो विज्ञान है, आज की जो ज्यामिति है या आज की जो रेखा गणित है, अगर उसको हम देखें तो उसमें दो समकोणों का क्षेत्रफल या फिर दो समकोणों को वृत्त के आकार में बदलने वाला जितना क्षेत्रफल होता है उसको निकालने का तरीका बिल्कुल एक जैसा ही है।
भारत के महान चिकित्सक पतंजलि का आगमन दूसरी शताब्दी में माना जाता है और काशी में दूसरी शताब्दी में पतंजलि का बोलबाला रहा और योग सूत्र के रचयिता पतंजलि को ही माना जाता है। उनके तन और मन यानी कि मनोवैज्ञानिक के चिकित्सक भी कहा जाता है और ये कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी कि मनोविज्ञान भारत की ही देन है। पतंजलि के योग सूत्र, पाणिनि के अष्टाध्यायी पर भाष्य और आयुर्वेद पर तीन ग्रंथों की रचना की। पतंजलि ने योग शास्त्र को पहली बार चिकित्सा और मनोविज्ञान के रूप में मान्यता प्रदान की। आज विश्व भर के लोग योग को भारत की ही देन मानते हैं।
इतना ही नहीं, राजा भोज ने पतंजलि को तन और मन दोनों के चिकित्सक की उपाधि दी थी।
उन्हें सम्मानित किया था। सबसे खास बात यह है कि उन्होंने, जैसे कि हम कहते हैं डिप्रेशन हो गया, ये सब बीमारियां उन्होंने तन और मन से जोड़ करके ही बताई थी। उस वक्त तन और मन की बीमारी कही जाती थी, आजकल डिप्रेशन, मानसिक अवसाद, इस तरह की बीमारियां नाम दिया गया है। लेकिन सबसे खास बात यह है कि एम्स ने भी अब ये मान लिया है कि योग साधना के जरिए कैंसर रोग तक को ठीक किया जा सकता है।
जी, आगे हम बात करेंगे रसायन शास्त्र और धातु विज्ञान की। अगर इन दोनों की बात करें तो नागार्जुन, भारत के महान वैज्ञानिक नागार्जुन को रसायन शास्त्र और धातु विज्ञान के माहिर माना जाता है। सबसे अहम बात यह है कि नागार्जुन ने रस रत्नाकर और रसेंद्र मंगल नामक पुस्तकों की रचना की, जो बेहद प्रसिद्ध हुई। रसायन शास्त्री व धातु कर्मी होने के साथ-साथ नागार्जुन ने अपनी चिकित्सीय सूझबूझ से कई खतरनाक रोगों का उपचार के लिए औषधियों की भी औषधियों को तैयार किया। नागार्जुन की चिकित्सा क्षेत्र में कक्षपुट तंत्र, आरोग्य मंजरी, योगसार और योगाष्टक नामक पुस्तकें बेहद अहम हैं। इतना ही नहीं, नागार्जुन ने स्वर्ण धातु और पारे पर भी शोध की। उनके द्वारा किए गए प्रयोग और शोध आज भी वैज्ञानिक करते आ रहे हैं।
सबसे खास बात यह है कि नागार्जुन ने सोने, पारे से सोना बनाने की जो विधि थी वो एक किताब में अंकित की थी और उसी के जरिए लोगों को तक पहुंचाने की कोशिश की, मगर ऐसा हो नहीं पाया। उन्होंने बताया था अपनी किताब के अंदर कि पारे के कुल 18 संस्कार होते हैं। पश्चिमी देशों ने नागार्जुन के पश्चात जो भी प्रयोग हुए इसी लिखित किताब के बारे में जान करके, पढ़ करके उसके आधार पर ही किए गए हैं। नागार्जुन का जन्म 931 में गुजरात में सोमनाथ के निकट देहक नामक जिले में हुआ था।
अब हम अगली बात करते हैं त्वचा के महान चिकित्सक आचार्य चरक की। ऋषियों में केवल एक ही ऋषि ऐसे हैं आचार्य चरक। इसके अलावा अगर बात करें तो ऋषि धन्वंतरी, च्यवन और श्रुत ने विश्व को पेड़ पौधों और वनस्पतियों के आधार पर बहुमूल्य जानकारियां प्रदान की। अगर इन ऋषियों की बात की जाए तो उन्होंने चिकित्सा शास्त्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया। आचार्य चरक की गणना भारतीय औषधि विज्ञान के प्रमुख के तौर पर की जाती है। आचार्य चरक ने 300 से 200 ईसा पूर्व चरक संहित ग्रंथ की रचना की थी। इसी ग्रंथ के चलते आचार्य चरक को त्वचा चिकित्सक भी कहा जाता है, यानी कि मौजूदा समय में जिन्हें स्किन रोग के माहिर माना जाता है वह आचार्य चरक ही थे।
आचार्य चरक ने शरीर शास्त्र, गर्भशास्त्र, औषधि शास्त्र पर शोध किया था और इतना ही नहीं, उन्होंने इस शास्त्र में दवाइयों का भी उल्लेख किया जो कि आज तक मानी जाती हैं। उन्हीं के ऊपर आज के वैज्ञानिक और शोध कर रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने शुगर यानी कि मधुमेह, क्षय रोग, हृदय रोग जैसे रोगों के उपचार के लिए भी औषधि के बारे में अपनी किताब में लिखा है और जानकारी इतनी दी है कि उनके बारे में आज भी वैज्ञानिक, वैज्ञानिकों के लिए वो आज भी रहस्य बने हुए हैं। आचार्य चरक के अलावा ऋषि सुश्रुत ने भी आयुर्वेद के बहुत ही अच्छी जानकारी दी है। उन्होंने अथर्ववेद में आयुर्वेद पे तीन खंड लिखे हैं, जिसके अंदर संपूर्ण जानकारी समाहित है, जिन्हें आज के वैज्ञानिक भी मानने को मजबूर हो गए हैं।
सबसे खास बात यह है कि चरक संहिता, आचार्य चरक संहिता का जो अनुवाद है वो अरबी भाषा में भी हो चुका है, यानी कि अरब के लोग भी आज भी आठवीं शताब्दी में रचित चरक संहिता का गुणगान कर रहे हैं और उन्हीं में शामिल संस्कृत के श्लोकों के उल्लेख से ही अपनी उपलब्धियों को गिनाने में जुटे हुए हैं।
आपको शायद ही पता होगा कि विश्व के पहले व्याकरण के रचयिता कौन हैं। हम आपको बता दें कि विश्व के पहले व्याकरण के सबसे पहले जो रचयिता हैं वो ऋषि पाणिनि ही थे। व्याकरण बाद में आई इंग्लिश की, लेकिन उससे पहले ही ऋषि पाणिनि ने आविष्कार कर दिया था। उन्होंने ये खोज कर दी थी, अपने ग्रंथों में उसे समाहित कर दिया था। विश्व का पहला व्याकरण पाणिनि द्वारा रचित माना जाता है। 500 ईसा पूर्व पाणिनि ने भाषा के शुद्ध प्रयोग की सीमा निर्धारित कर दी थी। पाणिनि ने भाषा का सबसे सुव्यवस्थित रूप कर दिया था और संस्कृत भाषा को व्याकरणबद्ध भी कर दिया था। आठ अध्यायों और चार हजार संस्कृत भाषा के सूत्रों को पाणिनि ने अष्टाध्यायी व्याकरण नामक ग्रंथ का नाम दिया था और इससे भी ज़्यादा तर्कसंगत और वैज्ञानिक ढंग से उन्होंने उसे संग्रहित किया कि पढ़ने वाले दांतों तले उंगली दबा लेते हैं।
अगर महर्षि पाणिनि की बात की जाए तो उनकी ओर से रचित अष्टाध्यायी व्याकरण ग्रंथ में मौजूदा भारतीय समाज का पूरा चित्रण साफ दिखाई देता है। इस ग्रंथ में उस समय के भूगोल, सामाजिक, आर्थिक, शैक्षिक, राजनैतिक जीवन, दार्शनिक चिंतन खान पान रहन सहन की समूची जानकारी को अंकित किया गया है। अगर अष्टाध्यायी का जन्म आधुनिक पेशावर यानी कि मौजूदा पाकिस्तान के करीब भारत के गांधार में शातातुला स्थान पर हुआ। गौर हो, पाणिनि से पहले भी कई विद्वानों ने संस्कृत भाषा के नियमों को बांधने का प्रयास किया, परंतु पाणिनि का शास्त्र सबसे खास और अहम है।
19वीं सदी में यूरोप के एक भाषा वैज्ञानिक फ्रेंच बॉब ने पाणिनि के कार्यों पर शोध किया। उन्होंने पाणिनि के लिखे हुए ग्रंथों में संस्कृत व्याकरण में आधुनिक भाषा प्रणाली को और सरल बनाने के लिए उनको उसमें मजबूत सूत्र भी मिले थे। इतना ही नहीं, पाणिनि के लिखे ग्रंथ से आधुनिक भाषा विज्ञान को बनाने में विशेष मदद भी मिली। विश्व की सभी भाषाओं के विकास में पाणिनि के ग्रंथ का अहम योगदान रहा है।
अगर भारतीय ऋषियों की बात करें तो अधिकतर क्षेत्रों में भारतीय महर्षियों का योगदान अहम है। इनके संस्कृत में श्लोकों को होने के कारण इतनी मान्यता प्रदान ना हो सकी और अन्य देशों के वैज्ञानिकों ने संस्कृत के श्लोकों को समझते हुए सरल भाषा में या अंग्रेजी भाषा में उनको उद्धृत कर दिया और लोगों के सामने अपने नाम को उजागर कर दिया।
जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर लिखिए। साथ ही D5 channel Hindi subscribe करना ना भूलें। ऐसी ही और जानकारी लेकर मैं वंदना
और मैं प्रदीप शाही आपके समक्ष निरंतर प्रस्तुत होते रहेंगे। धन्यवाद।
नमस्कार।